अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Ishq Murshid, जिसकी लास्ट एपिसोड पहले तो सिनेमा में और फिर टीवी पर नशर की जाएगी। पाकिस्तानी हिस्ट्री का सेकंड drama, जिसकी लास्ट एपिसोड पहले सिनेमा घरों में और फिर टीवी पर दिखाई जाएगी। पहले हमने सिनेमा में मेरे पास तुम हो, आयज़ा खान, अदनान सदीकी और हुमायूं सईद का देखा, जिसमें लास्ट में हुमायूं सईद की डेथ हो जाती है, जो कि हैप्पी एंड नहीं था, ट्रेजिक था, फिर भी ऑडियंस को बहुत पसंद आया। एंड में ऑडियंस ने खूब आंसू बहाए, लेकिन यहाँ पर ishq murshid की हम हैप्पी एंडिंग ही देखेंगे, क्योंकि दाऊद अली खान जिसको शाहमीर ने पकड़वा दिया सिर्फ हारून बेग की बातों में आकर, और फिर अपने किए पर बहुत शर्मिंदा भी होता है, बाप से मिलने थाने जाता है, जहाँ पर बाप आज बेटे को सब कुछ बताता है, बेटा तुम्हारी माँ को मारना तो चाहता था क्योंकि वो बहुत ईमानदार थी और मैं करप्ट इंसान था, उसके साथ मेरा गुजारा नहीं हो सकता था, लेकिन यकीन मानो उसको मारने में मेरी कोई साजिश नहीं, मैंने नहीं मारा उसे। ऐसे में अब दाऊद साहिब हारून बेग का असल चेहरा बेटे के सामने लाएंगे, उसको वो फ़ोन रिकॉर्ड्स दिखाएंगे जिसमें हारून बेग ने खुद एतराफ़ किया कि तुम्हारी बीवी को मैंने जहर देकर मारा और फिर सुलेमान साहिब की मौत के पीछे भी तो मेरा ही हाथ है। अब तो शाहमीर के सामने सब शीशे की तरह साफ है और सबूत भी हैं, लेकिन वो इस मामले को अपने ही अंदाज से टैकल करना चाहता है। सबसे पहले तो वो शिबरा को मनाना चाहता है। शिबरा के पास बार बार जाता है, लेकिन हमेशा शिबरा उसे धुतकार देती है, इनकार करती है। आज भी गया तो शिबरा का हाथ पकड़कर कहने लगा, चलो मेरे साथ, मुझे ज़रूरत है तुम्हारी, तुम्हारी बहुत कमी महसूस होती है।
तो
शिबरा की आंखें नम हो गई क्योंकि वो भी शाहमीर को बहुत चाहती है, उसे बहुत मोहब्बत करती है, लेकिन अपने बाप से ज़्यादा नहीं। जब उसे बाप की याद आती है तो शाहमीर से नफरत करने लगती है, इसलिए अपना हाथ झटक कर पीछे कर लेती है और कहने लगी, चले जाओ तुम यहाँ से, तुम्हारी शक्ल भी देखना नहीं चाहती। ऐसे में शाहमीर एक बार फिर से मायूसी वापस लौटता है, लेकिन अब उसने सोच रखा है कि उसका अगला कदम क्या होगा। ऐसे ही जब सियासत में कदम रखा तो हारून बेग को अपने घर डिनर पर इनवाइट किया। हारून बेग तो खुशी खुशी आता है। ऐसे ही शाहमीर सामने बैठा रहा और हारून बेग बहुत ही मज़े से खाना खाता रहा जिसमें जहर मिला था। अब शाहमीर ये सब कुछ देख रहा था और अपने ही ख्यालों में अपनी माँ को याद कर रहा था कि कैसे एक दिन हारून बेग ने भी उन्हें जहर दिया होगा और वो तड़प तड़प के मरी होंगी, अपनी जान दी होगी। इस तरह से ही हारून बेग ने खाना खा लिया। जब उठा तो दो कदम चलने की हिम्मत भी नहीं रही कि वहीं पर तड़प तड़प कर अपनी सांसें हार दी। अब तो शाहमीर की आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि जिस तरह से हारून बेग तड़प रहा है, किसी दिन उसकी माँ भी तड़पी होगी, उसे भी तकलीफ हुई होगी। आज शाहमीर के सारे दुख ताज़ा हो गए, अपनी माँ को याद करके बहुत रोया।
दूसरी
इसी तरफ महरीन को भी जब अपने बाप की मौत का मालूम पड़ेगा तो वो भी हिम्मत हार जाएगी, उसे मालूम पड़ जाएगा कि शाहमीर उसका कभी नहीं हो सकता, इसलिए वो ये मुल्क छोड़कर चली जाएगी। जाने से पहले वो शिबरा से मिलना चाहती है, माफ़ी मांगना चाहती है। चूँकि लास्ट एपिसोड है तो सब काफ़ी अच्छा दिखाया जाएगा।
ऐसे ही महरीन जब शिबरा से मिलेगी तो उसे सारी सच्चाई बताएगी कि शामिर का इन सब मामलात से कोई ताल्लुक, कोई वास्ता नहीं था। वो तो महरीन का बाप था जो बाई हुक और बाई क्रुक शामिर और महरीन को एक करना चाहता था, इसलिए ये सारी गेम रचाई। ऐसे ही महरीन तो चली जाएगी तो हमें आखिर में दिखाया जाएगा शिबरा प्रेग्नेंट हो चुकी है, जिसकी वजह से उसे शामिर के पास लौट कर आना ही होगा। शिबरा की बदगुमानियाँ भी दूर हो चुकी हैं। शिबरा और शामिर का काफ़ी अच्छा वक्त दिखाया जाएगा। आखिर में हमें एक छोटा सा बेबी भी इनका दिखाया जाएगा जो कि हैप्पी एंडिंग की अलामत होगी। इस तरह से शामिर सियासत में कदम तो रखेगा, लेकिन सियासत को पूरी तरह से बदल देगा। मुल्की हालात बदल जाएंगे। शिबरा भी शामिर के साथ शाना बशाना खड़ी होगी। दोनों ही लोगों की भलाई के लिए काफ़ी अच्छे से काम करेंगे। इस तरह से कामयाब सियासतदान बनते हुए भी हमें दिखाए जाएंगे। ज़िंदगी के और सियासी मैदान में दोनों जगह पर ही ये कामयाब होंगे। इस तरह से इस ड्रामे का हैप्पी एंड होगा। तो फ्रेंड्स, हैप्पी एंड से रिलेटेड ये प्रिडिक्शन आपको हमारी कैसी लगी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।